Hello everyone, welcome to vision JRF. सबसे पहले तो आप सभी को प्यार भरा नमस्कार। आ, दोस्तों आज का जो सेशन रहने वाला है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन है। इस बार के एग्जाम में यहाँ से एक प्रश्न आने की पूरी पूरी संभावना है। आज हम करेंगे दोस्तों आ, देश की पहली जो जल निकाय जनगणना है आपकी, countries first water body census, यानी देश के जितने भी जलीय निकाय हैं उनका आपका सेंसस हुआ है। अभी तक आपने पढ़ा होगा कि हमारी जनसंख्या की जनगणना होती है, लेकिन ये देश का पहला आपका जो वाटर बॉडीज हैं, जो जल निकाय हैं, उनका सेंसस है जो हाल ही में हुआ है, उसको आज हम डिटेल से देखने वाले हैं। बहुत छोटा सा सेशन रहेगा, पाँच से सात मिनट का सेशन रहेगा। इसमें से एक क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में आने की इस बार पूरी पूरी संभावना है, क्योंकि ये देश में पहला जल निकाय है जो आपका हुआ है। तो डिटेल से पढ़ते हैं आज countries first water body census, ठीक है, देश की पहली जल निकाय जनगणना, ठीक है, गणना। शुरू करते हैं सेशन को। सबसे पहले तो दोस्तों ये मेरा एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन है। इसके बाद में हम बात करें, अगर आपने जेआरएफ अड्डा ऐप को इंस्टॉल नहीं किया है तो जेआरएफ अड्डा ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि यहां से आपको मिलेंगे daily quizzes, YouTube classes, counselling session, ये सब। इसके अलावा हम बात करें, अगर आपने Paper 1 प्लस पेपर 2 दोनों की आपको तैयारी करनी है और आपको जेआरएफ क्लियर करना है जून वाला और दिसंबर वाला, तो Paper 1 प्लस पेपर 2 दोनों के कोर्सेज हैं वो आपके लिए है अवेलेबल हैं गाइस, इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। जिसमें पेपर 2 है, मैं आपको पढ़ाऊंगा हिस्ट्री, तो जितने भी हिस्ट्री के स्टूडेंट हैं कंप्लीट अपना कोर्स करना चाहते हैं तो आप हमारा कोर्स है उसको ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें NET, SET, JRF, assistant professor, इन सब की तैयारी आपको करवाई जाएगी। इसके अलावा अगर आप नोट्स खरीदना चाहते हैं हिस्ट्री के, तो आपके बाइलिंगुअल नोट्स अवेलेबल हैं, पेपर 1 पेपर 2 के, यानी कि हिस्ट्री के नोट्स हैं वो आपके लिए अवेलेबल हैं। तो जो भी जितने भी स्टूडेंट हैं वो आप हिस्ट्री के नोट्स अगर आप परचेज करना चाहते हैं तो आप यहाँ से परचेज कर सकते हैं। इसके अलावा गाइज अगर आप राजस्थान Assistant Professor की तैयारी करना कर रहे हैं, अभी वैकेंसी भी आपकी आने वाली है, बहुत बड़ी वैकेंसी है। अगर आप इस बार बनना चाहते हैं Assistant Professor तो पेपर 3 की आप तैयारी कर सकते हैं, जनरल पेपर 3 की तैयारी कर सकते हैं, जिसमें कंप्लीट कोर्स आपका कवर होगा, डाउट सेशन होंगे, लाइव और रिकॉर्डेड लेक्चर्स होंगे, प्रिंटेबल पीडीएफ होंगे, गाइडेंस प्रोग्राम होगा, टेस्ट सीरीज, ये सब आपकी क्या है इसमें अवेलेबल है गाइस। तो यहाँ से आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। चलो अब शुरू करते हैं देश का पहला जलीय निकाय जनगणना, यानी first water body census of India. तो सबसे पहले तो बात आती है दोस्तों कि ये जो Water Body Census है ये इंडिया के इतिहास में पहली बार हुआ है, और ये किसके द्वारा किया गया है दोस्तों? By the ministry of jal shakti. Ministry of jal shakti ने first ever census of water bodies in India है, ये आपका क्या किया है, कंडक्ट किया गया है। अब यहां पे जो Water Body Census है इसका मतलब क्या होता है दोस्तों? इसमें हमने क्या किया है दोस्तों कि जितने भी हमारे जैसे वाटर बॉडीज हैं, या तो आप नेचुरल प्राकृतिक जल निकाय और आपके मानव निर्मित जल निकाय, दोनों को इसमें इंक्लूड किया गया है। जैसे पॉन्ड कितने हैं, वाटर टैंक्स कितने हैं, लेक्स कितनी है, है ना, इन सब में देश में कहाँ पे कौन से राज्य में कितनी पॉन्ड है, कितनी लेक्स हैं, है ना, किस राज्य में ज्यादा है, किस राज्य में कम है, मानव निर्मित कितनी है, नेचुरल कितनी है, तो ये सारी चीजें हैं जो इस सेंसस में हम पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले तो देखो इसके की फीचर्स की हम बात करते हैं, मुख्य मुख्य बिंदु क्या है इस बार के water census की। तो देखिए सबसे पहले तो आपको जैसा कि मैंने बताया, एक चीज तो आप सबको क्लियर हो ही गई होगी कि जल संसाधन, नदी विकास और गंगा पुनरुद्धार विभाग ने भारत की पहली जल निकाय यानी Water Body Census की रिपोर्ट है जो जारी की है। एक चीज बहुत अच्छे से आपको पता होनी चाहिए, यह जो जनगणना है छठी लघु सिंचाई है ना 2017-18 पर आधारित की गणना के संयोजन में की गई है आपको, है ना, तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको जरूर याद रखना है। अब आपको याद रखना है कि इस Water Body Census है, इसमें देश के कुल कितने जल निकाय हैं जिनको शामिल किया गया है, यानी कितने वाटर बॉडीज हैं जिनको शामिल किया गया है। देखो चौबीस लाख चौबीस हजार पांच सौ चालीस जल निकायों को इसमें क्या किया गया है, शामिल किया गया है। इसके अलावा दोस्तों यहां पे हम देखें कि तालाब कितने शामिल किए गए हैं, तो देखो अगर हम पूरे जल निकायों की बात करें तो देश में 59.5 जो जल निकाय हैं वो क्या है आपके तालाब है, यानी कि चौदह लाख बयालीस हजार नौ सौ तिरानवे क्या है आपके आपके तालाब हैं देश में, पोंड है। अगर हम टैंक की बात करें तो 15.7% आपके टैंक यानी तीन लाख इक्यासी हजार आठ सौ पांच आपके देश में क्या है, टैंक है। ठीक है, छोटे से बड़े जितने भी आपके हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें मानव निर्मित जो जलाशय है, यानी मेड मेड आप मैन मेड आपके जो वाटर बॉडीज हैं उसमें है आपके 12% यानी दो लाख बानवे हजार दो सौ अस्सी, जिसमें आपके बैराज आ जाएंगे, है ना, जितने भी बैराज आपके मैन मेड बनाए गए हैं वो आ जाएंगे। और शेष 12.60% यानी कि तीन लाख सात हजार चार सौ बासठ जल संरक्षण योजनाएं हैं, चेक डैम है, ये सब आपके हैं। तो एक तो ये डेटा आपको याद रखना है, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि देश में निकायों का वितरण क्या है, ये परसेंटेज में आपको दिया गया है, इस बार ग्राफ को भी आपको याद रखना है। अब बात करते हैं दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट अदर फैक्ट्स की कि देश में सबसे ज्यादा पॉन्ड्स एंड रिजर्वॉयर कहां पे है, तो ये है वेस्ट बंगाल में। तो पश्चिमी बंगाल में सबसे अधिक तालाब और जलाशय है। तो आपसे कोई पूछे कि देश में सबसे ज्यादा तालाब और जलाशय किसमें है, तो वो है पश्चिमी बंगाल में। ये इस बार का Water Body Census है वो बोलता है आपका। दूसरा नंबर का हम बात करें तो आंध्र प्रदेश में सबसे ज्यादा क्या है आपके टैंक है। तो आपसे कोई पूछे कि सबसे ज्यादा टैंक किस राज्य में है, तो वो आपके कहां पे है, आंध्र प्रदेश में सबसे ज्यादा टैंक है आपके। इसके बाद हम बात करें दोस्तों कि सबसे ज्यादा झील कहां पे है, तो सबसे ज्यादा झील की संख्या कहां पे है आपकी तमिलनाडु में है दोस्तों। कहां पे है, तमिलनाडु में है। अगर आपसे कोई पूछे कि सबसे ज्यादा रामसर साइट कहां पे है, सबसे ज्यादा रामसर साइट कहां पे है, तो दोस्तों उसका भी आंसर है आपका तमिलनाडु। देश में सबसे ज्यादा, देश में सबसे ज्यादा, ठीक है, देश में सबसे ज्यादा जो आपकी रामसर साइट है वो भी तमिलनाडु में है, और देश में सबसे ज्यादा जो आपके झील है वो भी तमिलनाडु में है। और महाराष्ट्र में सबसे जल संरक्षण, सबसे ज्यादा जल संरक्षण की योजनाएं हैं। तो महाराष्ट्र में यानी कि देश का वाटर जो आपका कंजर्वेशन स्कीम है वो सबसे ज्यादा किस राज्य में चलाई जा रही है? महाराष्ट्र में। ये इस बार का सेंसस है जो हमें बोलता है। अब मैं बात करता हूं दोस्तों कि अगर हम बात करें दोस्तों कि जितने भी आपके जल निकायों की गणना हमने की है उनमें से 97.1% किसमें है? ग्रामीण क्षेत्रों में है, और केवल 2.9% किसमें है? शहरी क्षेत्रों में है। अगर हम पूरे ओवरऑल वाटर बॉडीज की बात करें तो गांवों में कितने हैं? 97.1, यानी मैक्सिमम लगभग सारे ही गांवों में है। शहरों में कितने हैं? 2.9%। तो एक ये चीज फैक्ट आपको याद रखना है इस बार। इसके अलावा हम बात करें कि top five state in terms of number of water bodies, यानी देश में अगर हम टॉप फाइव स्टेट ले जहां पे सबसे ज्यादा जलीय निकाय हैं आपके, तो वेस्ट बंगाल में सबसे ज्यादा है आपका, दूसरे नंबर पे यूपी है, तीसरे नंबर पे आपका आंध्र प्रदेश है, चौथे नंबर पे आपका उड़ीसा है, और पांचवें नंबर पे क्या है आपका असम है दोस्तों। ठीक है, यानी कि पूरे देश को एक साइड रखते हैं और इनको एक साइड रख दे तो 63% वाटर बॉडीज इन पांच स्टेट में ही है, जिसमें सबसे ज्यादा किसमें है? वेस्ट बंगाल में, दूसरा है यूपी, तीसरा है आंध्र प्रदेश, चौथा है उड़ीसा और पांचवा है आपका असम। यहां पे सबसे ज्यादा आपकी क्या है? वाटर बॉडीज है। इसके अलावा हम बात करें top five state in terms of number of water bodies, ठीक है, ठीक है, in terms of number of water bodies, ठीक है, तो इसको जरूर आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये देख लिया हमने अर्बन वाटर बॉडीज, सॉरी, है ना, यहां पे आप देखें शहरी क्षेत्रों में, तो आपको ये याद रखना है, शहरी क्षेत्रों की मैं बात करूं, ठीक है, शहरी क्षेत्र, तो शहरी क्षेत्र में सबसे ज्यादा वाटर बॉडीज कौन कौन से आपके स्टेट में है, तो देखो एक तो है आपका वेस्ट बंगाल, शहरों की हम बात करें, ओवरऑल भी आपका वेस्ट बंगाल है, शहरी में भी हम बात करें तो वेस्ट बंगाल है, दूसरे नंबर पे आपका तमिलनाडु है, तीसरे नंबर पे आपका केरला है, चौथे नंबर पे आपका यूपी है और पांचवें नंबर पे आपका क्या है, त्रिपुरा है गाइस। तो ये टॉप फाइव स्टेट है अगर हम अर्बन एरियाज की बात करें। अगर मैं बात करूं दोस्तों रूरल एरियाज की, यानी ग्रामीण एरियाज की, ग्रामीण क्षेत्रों में टॉप फाइव स्टेट कौन से हैं, तो देखो वही पश्चिमी बंगाल तो फर्स्ट पे है ही, सबसे ज्यादा जलाशय पश्चिमी बंगाल में ही है। दूसरे नंबर पे आपके उत्तर प्रदेश है, तीसरे नंबर पे आपका आंध्र प्रदेश है, चौथे पे उड़ीसा है और पांचवें पे आपका क्या है, असम है। ये आपका क्या है, ग्रामीण क्षेत्र का है और ये आपका क्या है, शहरी क्षेत्रों का है। तो इनको भी आपको याद रखना कि ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में कहां पे सबसे ज्यादा आपके क्या है, जलीय निकाय हैं।
इसके अलावा हम बात करें दोस्तों कि out of all in use water bodies, major water bodies are you are reported to be use in the pisciculture by the irrigation. सबसे ज्यादा जलीय निकाय हमें कहां पे यूज करते हैं? मत्स्य पालन, ठीक है। तो उसके बाद में हम कहां पे यूज करते हैं? आ, देखो सिंचाई के बाद सबसे ज्यादा यूज करते हैं मत्स्य पालन के लिए, एक चीज याद रखना है दोस्तों। ओके एवरीवन, तो इसको जरूर याद रखना है सब लोगों को, भूलना नहीं है। सबसे ज्यादा जलीय निकाय का यूज कहां पे करते हैं? एक तो देखो मत्स्य पालन में करते हैं, दूसरा हम सिंचाई के रूप में करते हैं। तो इस चीज को आप नोट डाउन कर लीजिए, मत्स्य पालन और सिंचाई सबसे ज्यादा जलीय निकाय का यूज इनमें ही होता है आपका। इसके बाद में दोस्तों टॉप फाइव स्टेट जहां पे पीसी कल्चर में सबसे ज्यादा यूज किया जाता है, है ना, यानी मत्स्य पालन में जहां सबसे ज्यादा यूज किया जाता है, एक तो देखो बंगाल में, असम में, उड़ीसा में, यूपी में, एक आपका आंध्र प्रदेश में। मतलब मत्स्य पालन के लिए जल निकाय का प्रमुख उपयोग ये पांच स्टेट है जहां पे किया जाता है। देखो वेस्ट बंगाल तो सब में आपका आएगा। अगर हम बात करें कि सिंचाई के लिए वाटर बॉडीज का सबसे ज्यादा कौन-कौन से स्टेट में यूज किया जाता है, यानी ऐसे पांच शीर्ष राज्य कौन-कौन से हैं जहां पे सिंचाई के लिए सबसे ज्यादा वाटर बॉडीज का उपयोग किया जाता है, तो उसमें एक तो है आपका झारखंड है, ठीक है, दूसरे नंबर पे आपका आंध्र प्रदेश है, ठीक है, पहले नंबर पे झारखंड है, दूसरे नंबर पे आपका क्या है, आंध्र प्रदेश है, तीसरे नंबर पे आपका तेलंगाना है, चौथे नंबर पे आपका वेस्ट बंगाल है और पांचवें नंबर पे आपका क्या है, गुजरात है, ठीक है। तो ये पांच राज्य हैं जिनमें सबसे ज्यादा हम सिंचाई है के लिए वाटर बॉडीज का यूज करते हैं। अब देखो, ठीक है, तो इसको आपको अच्छे से याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो एक बार मैं फिर से थोड़ी चीज रिवाइज करवा देता हूं। टॉप पांच जल निकाय संख्या वाले राज्य कौन से हैं? पश्चिमी बंगाल, दूसरे नंबर पे उत्तर प्रदेश, तीसरे पे आंध्र है, चौथे पे उड़ीसा है और पांचवें पे असम है, ठीक है। पश्चिमी बंगाल पहले पे है, उत्तर प्रदेश दूसरे पे है, तीसरे पे आपका आंध्र प्रदेश, चौथे पे उड़ीसा और पांचवें पे असम, ठीक है। तो इसको जरूर याद रखना है। इसके बाद में हम बात करें आपका, ये सारी सारी चीजें हमने डिस्कस कर ही ली है कि जल निकायों का तिरासी पॉइंट सात परसेंट उपयोग में है, जबकि सोलह पॉइंट तीन परसेंट उपयोग में नहीं है, अगर हम जल निकायों की बात करें गाइस, ठीक है। बाकी तो ये मैंने आपको बता ही दिया है। सबसे ज्यादा जल निकायों का यूज मत्स्य पालन में किया जाता है और उसके बाद इसका जो प्रयोग है वो सिंचाई में किया जाता है, फिर भूजल पुनर्भरण में और फिर घरेलू और पेयजल के लिए किया जाता है। देखो ऐसे सवाल इस बार पूछे गए हैं आपके एग्जाम में, जैसे वाटर फुटप्रिंट से आपका सवाल आया है, याद है आपको वाटर फुटप्रिंट, वाटर फुटप्रिंट से आपका क्या है, इस बार क्वेश्चन आया था, तो आपको वाटर फुटप्रिंट का कॉन्सेप्ट है वो अच्छे से पता होना चाहिए। ऐसे ही सवाल आपसे पूछे जाएंगे। ये हो गया। अब एक सवाल आता है कि भाई इसकी हम उद्देश्य क्या है, मतलब क्यों की है हमने ये जनगणना। तो ये इसलिए की है दोस्तों जिससे कि हम जितने भी हमारे देश के जो आ, वाटर बॉडीज हैं उनका एक डेटाबेस तैयार हो सके, उनका प्रॉपर यूज हो सके, है ना। हमारे देश के विकास में जल संसाधनों का भी बहुत बड़ा योगदान होता है, तो उसका हम सही से उपयोग कर सके, इसलिए जनसंख्या ये ये जनसंख्या है जो हमने की है। अब देखेंगे तो हमारे भारत में विश्व की 18% जनसंख्या है, लेकिन हमारे पास वर्ल्ड का 4% वैश्विक जल संसाधन है। जनसंख्या हमारे पास पूरे विश्व की 18% है, लेकिन अगर हम जल संसाधनों की बात करें तो केवल 4% जल संसाधन ही हमारे भारत में है गाइस, ये याद रखना है। इसके अलावा दोस्तों एक बहुत छोटा सा फैक्ट है जो आपको याद रखना है कि इस Water Body Census में किस किस वाटर बॉडीज को इंक्लूड नहीं किया गया है। एक तो देखो ओशियंस और लगून को नहीं इंक्लूड किया हमने, एक स्विमिंग पूल को इसमें इंक्लूड नहीं किया है, है ना। एक कवर्ड वाटर टैंक जो हमारे घरों में होते हैं ना, उनको हमने इंक्लूड नहीं किया है। एक वाटर टैंक जो किसी फैक्ट्री के लिए बनाए गए हैं उनको नहीं किया है। एक टेम्पररी वाटर बॉडीज यानी कुछ काम के लिए बनाते हैं दो तीन दिन के लिए, उनको नहीं इंक्लूड किया है। एक आपके जो ओपन वाटर टैंक होते हैं ना, यानी गाय भैंसों के लिए पीने के लिए हम बना देते हैं, है ना, उनको हमने इंक्लूड इसमें नहीं किया है। तो ये वाटर बॉडीज इसमें इंक्लूड नहीं की गई हैं गाइस, ठीक है। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है, बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो आपके डायरेक्ट सवाल आने के पूरे पूरे चांसेस हैं इसमें। एक देखो कि गवर्नमेंट के इनिशिएटिव कौन कौन से हैं पानी को संरक्षण करने के लिए, वाटर कंजर्वेशन के लिए भारत में कौन कौन सी योजनाएं हैं जो आपकी चलाई जा रही हैं। तो ये देखो टॉप योजनाएं हैं, टॉप स्कीम है जो जल संरक्षण के लिए हमारे भारत में चलाई जा रही है। एक तो है दोस्तों Mahatma Gandhi national rural employment guarantee scheme यानी कि मनरेगा। दूसरा स्कीम है हमारा अटल भूजल योजना। तीसरी है दोस्तों प्रधानमंत्री सिंचाई योजना PMKSY। एक है दोस्तों आपका अमृत मिशन यानी Atal mission for rejuvenation and urban transformation. एक स्कीम है आपकी यूनिफाइड बिल्डिंग बाई लॉस, ठीक है। एक आपका है मॉडल बिल्डिंग बाई लॉस, ठीक है, 2016 की scheme. Urban and regional development plan formulation and implementation URDPF, ठीक है। एक है आपका दोस्तों जल शक्ति अभियान कैच द रेन. तो ये टोटल 8 स्कीम है जो करंट में आपकी रहती हैं अक्सर, और यहां से आपके सवाल आने के पूरे पूरे चांसेस हैं गाइस।
तो ये थी हमारी First Water Body Census. उम्मीद करता हूं कि आपको ये सेशन पसंद आएगा और आपके एग्जाम में यहां से सवाल पूछे जाएंगे। सो गाइज, अगर सेशन पसंद आया है तो आप सब लोग कमेंट करके मुझे जरूर बताना क्लास के बाद में कि आपको कैसा लगा। अगर आपने सेशन को शेयर नहीं किया तो जल्दी से शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब तो आप कर ही देंगे सब लोग, ठीक है, जितने भी लोग आपने। अब आपका देखो एक होमवर्क है, जो भी आपने पढ़ा है, जितना भी आपने पढ़ा है उसको मुझे एक बार कमेंट करके आप सब लोग बता दीजिए, ठीक है। कमेंट करके एक बार आप सब लोग बता दीजिए कि सर हमने ये पढ़ा है आज के सेशन में। बाकी चीजें हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे, आज के लिए इतना ही है। And keep smiling, keep learning, bye bye and take care.